आज हम आपके लिए एकदम नई, एकदम आसान और एकदम टेस्टी रेसिपी लाए हैं। ये रेसिपी पत्ता गोभी से बनके तैयार होता है। इसे वेज कबाब के नाम से भी जाना जा सकता है। ये कबाब आप खाओगे तो आप नॉनवेज कबाब सब भूल जाओगे, Chicken kabab, Mutton kabab ये सब खाना भूल जाओगे। इस तरह की कबाब की रेसिपी आप अपने घर पे एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, गारंटी देता हूँ आपको बहुत ही पसंद आएगी। ये कबाब बिना कोई झंझट के बन जाता है, बहुत ही जल्दी बन जाता है। बारिश का मौसम तो जाने वाला है, तो इस तरीके एक बार कबाब की रेसिपी आपको घर पे बनाना बनता है। तो जल्दी से जाके पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के ऊपर क्लिक करें और हाँ घंटी के ऊपर ज़रूर बताए, ऑल पे ज़रूर क्लिक करिएगा। तो आपको थोड़ी सी भी मेहनत लग रही होगी तो चैनल वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो इस पत्ता गोभी कबाब बनाने के लिए हमें क्या-क्या ज़रूरत पड़ेगी वो देख लेते हैं। सबसे पहले इधर मैंने बाउल ले लिया है, बाउल में मैंने डाल दिया है पत्ता गोभी। तो ये लगभग 500 ग्राम तक पत्ता गोभी है। पत्ता गोभी को मैंने एकदम अच्छी तरीके से कट कर लिया है। तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे वन टीस्पून सॉल्ट। सॉल्ट डालने का फ़ायदा ये है, हम पत्ता गोभी में सॉल्ट डाल देंगे तो उसके साथ रिएक्ट करके इसमें पानी रिलीज़ हो जाएगा। इसके वजह से हम पानी की क्वांटिटी थोड़ी कम ही रखेंगे पत्ता गोभी में, और इससे हमारे पत्ता गोभी कबाब जो रहेंगे ना बनेंगे भी बहुत टेस्टी। तो हम इसे आधे घंटे के लिए इसी तरीके से रख लिए थे। ये देखिए पानी छूट गया है एकदम अच्छी तरीके से। अब हम क्या करेंगे, एक एक करके अपने सारे आटे डाल देंगे, जैसे कि बेसन, मैदा, ये सब हम इसके अंदर डाल देंगे। तो मैंने इधर सबसे पहले है ना इसका पानी निकालना नहीं है, आप भी मत निकालिएगा। तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे सबसे पहले एक मीडियम साइज़ का प्याज लंबे लंबे टुकड़ों में कटा हुआ। तो मैंने पतले टुकड़े नहीं किए, मोटे टुकड़े नहीं दिए हैं, ज़्यादा पतले टुकड़े भी नहीं करना है। इधर मैंने लगभग अठारह से बीस लहसुन की कली को एकदम छोटे टुकड़ों में कट कर लिया था। मसाले में मैंने डाल दिया है one teaspoon turmeric powder, one tablespoon Kashmiri red chilli powder. इससे इसका कलर जो रहेगा बहुत ही अच्छा आएगा। अब हम इसमें ऐड कर देंगे वन टीस्पून गरम मसाला पाउडर। बस इतने ही इंग्रेडिएंट हमें डालने हैं। आप चाहे तो थोड़ा सा चाट मसाला भी इसमें ऐड कर सकते हो, मैंने टोटली स्किप कर दिया है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे लगभग तीन से चार चम्मच बेसन। बेसन आप अपनी क्वांटिटी के हिसाब से रखिएगा। हम कबाब बना रहे हैं तो पत्ता गोभी की क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा होनी चाहिए, बेसन की क्वांटिटी थोड़ी कम रही तो चलेगा, लेकिन पत्ता गोभी की क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा रहनी चाहिए। तो बेसन मैंने लगभग तीन से चार टेबलस्पून के आसपास डाल दिया है। अगर मुझे ज़रूरत पड़ेगा आगे तो मैं डाल दूँगा। अब हम इसमें ऐड कर देंगे लगभग थ्री टेबलस्पून के आसपास सूजी डाल देंगे, और थोड़ा सा मैंने चावल का आटा का भी इसमें इस्तेमाल किया है, तो आप ज़रूर डालिएगा, मैंने आपको दिखाना भूल गया हूँ, तो आप ज़रूर ऐड कर लीजिएगा। तो अब हम क्या करेंगे, इसे एकदम अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। पत्ता गोभी का पानी जो है थोड़ा सा छोटा है, इसके वजह से हम इसमें पहले अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। ये देखिए अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इधर एकदम अच्छे तरीके से हम एक डो बना लेंगे। मतलब ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं रहेगा और एकदम पतला भी नहीं रखना है हमें।
तो ये देखिए इस तरीके से हमें एकदम अच्छे जैसे हम आटा गूंथते हैं ना वैसे ही हमें डो तैयार करना है, लेकिन आटे का जो ये डो रहता है वो कड़क टाइप का रहता है, तो हमें इसमें थोड़ा सा पानी एक्स्ट्रा डालना है। तो ये देखिए जैसे हम Pakoda बनाते हैं ना उसी तरह का बैटर हमें तैयार चाहिए। तो इस तरीके से हम इसे एकदम अच्छे तरीके से मिक्स करते रहेंगे। ये देखिए मैंने थोड़ा सा पानी और डाल दिया है और इसमें एकदम अच्छे तरीके से इसे मिक्स कर देना है। तो मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था बेसन आप थोड़ा कम ही डालिएगा क्योंकि ये पत्ता गोभी कबाब है, इसमें पत्ता गोभी की क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा प्रमाण में रहती है। तो इस तरीके से हम इस सब एकदम अच्छे तरीके से हमने गूंद लिया है। तो अब हम क्या करेंगे, इसे एकदम अच्छे तरीके से मैरिनेट कर लेंगे लगभग पंद्रह मिनट तक। तो नमक मैंने स्टार्टिंग में डाला है और अभी मैंने थोड़ा सा नमक डाला है। तो क्या करना है आपको, नमक थोड़ा आराम से इस्तेमाल करना है। सबसे पहले हम क्या कर लेंगे, इधर पंद्रह मिनट हो चुका है तो हम हाथ में तेल रफ कर लेंगे और हम इस तरीके से इसे टिक्की के शेप में दे देंगे, जैसे Kabab मिलते हैं ना उसी शेप में इसे बना लेंगे। तो ये देखिए इस तरीके से हमें Kabab की शेप एकदम अच्छी तरीके से बना के तैयार कर लेना है। इसी तरीके हमें सारे Kabab बना के तैयार कर लेने हैं। ये देखिए इस तरीके से मैंने इधर फ़िलहाल पाँच Kabab बना के तैयार किया है, मतलब पत्ता गोभी कबाब, और बाकी के मैं बाद में बना के फ्राई करूँगा। आपको दिखाने के लिए मैंने तब तक के लिए पाँच ही बना के तैयार किया है। तो इस तरीके से मैं लास्ट में जब आपका ज़्यादा बना लोगे ना तो आपका हाथ जो है वो चिपचिपा हो जाएगा, तो थोड़ा संभल के बनाइएगा। तो इस तरीके से हमने तेल एकदम अच्छे तरीके से गर्म होने के लिए डाल दिया था। अब हम उसमें एक एक करके अपना पत्ता गोभी कबाब जो है डाल देंगे फ्राई होने के लिए। गैस का फ्लेम मैंने तेल एकदम अच्छे तरीके से हाई फ्लेम पे गर्म किया था, लेकिन अभी मैंने गैस का फ्लेम लो टू मीडियम के बीच में रख दिया है, क्योंकि हमारी Kabab जो रहेंगे ना वो अंदर से भी पकनी चाहिए। तो इन दोनों को हम एकदम अच्छे तरीके से अंदर से भी पकाएंगे और बाहर से भी पकाएंगे। तो लास्ट में जाके हम गैस का फ्लेम हाई करेंगे, तब मैं आपको जाके ज़रूर बताऊँगा। तो तब तक के लिए इसे हम मीडियम टू लो फ्लेम पे एकदम अच्छे तरीके से पका लेंगे। इससे हमारा Kabab बाहर से भी एकदम अच्छे तरीके से क्रिस्प बन के तैयार होगा और अंदर तक पक जाएगा। तो ये देखिए हमारा तेल कितनी अच्छी तरीके से गर्म है, ऊपर बुलबुला छोड़ रहा है, यानी हमारा तेल अच्छी तरीके से गर्म है और हमारे Kabab भी अच्छे तरीके से पक रहे हैं। तो इस तरीके से हमें, मैंने इधर है ना एकदम अच्छी तरीके से इसे पलट लिया है, ये देखिए। तो हम इसे पलट पलट के एकदम अच्छे तरीके से पकाएंगे। अगर आपको इसमें फूड कलर का इस्तेमाल करना है तो आप इसे फूड कलर डाल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन बिना फूड कलर के भी बहुत ही अच्छा बन के तैयार होता है। आप लास्ट में जाके ज़रूर देखिएगा। इस तरीके से हम पलट पलट के एकदम अच्छे तरीके से फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए कि है ना बहुत ही अच्छा कलर आ चुका है ना। इसी तरीके से हमें इसमें होल कर देना है सारे Kabab में। इससे क्या होगा, अंदर तक तेल एकदम अच्छे तरीके से जाएगा और एकदम अच्छे तरीके से पक के तैयार होगा। हर एंडिंग में देखिएगा थोड़ा भी ऑयली नहीं बन के तैयार होगा, ऑयल भी बहुत कम एब्जॉर्ब करेगा। आप इस तरीके से पत्ता गोभी की रेसिपी, मतलब पत्ता गोभी की Kabab अपने घर पे एक बार ज़रूर बना के देखिएगा।
सब आपके फ़ैन बन जाएंगे। बच्चे से लेके बड़े तक आपको ये Pata gobhi kabab बनाने बोलेंगे हफ्ते में एक बार। तो इस तरीके से मैंने इसे एकदम अच्छे तरीके से फ्राई करके निकाल लिया है। तो ये देखिए, दिखने में बाहर से जितना क्रिस्पी दिख रहा है गाइस, अंदर से उतना ही नरम है ये। आप अपने घर पे एक बार ज़रूर इस तरीके से Pata gobhi kabab एक बार बना के देखिएगा, गारंटी है आप इसे हफ्ते में दो से तीन बार तो आराम से बनाओगे। तो चलिए सर्व कर लेते हैं इसे। तो मैंने इधर सर्विंग प्लेट ले लिया है, उसमें हम एक एक करके अपने सारे Kabab सर्व कर लेंगे। अब मैंने इसे सर्व किया है टमाटो चटनी के साथ। आप इसे शेजवान चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं, हरी चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं, ये सबके साथ एकदम परफेक्ट मैच करती है। तो इस तरीके से मैंने इसे टमाटो सॉस के साथ एकदम अच्छे तरीके से सर्व कर लिया है। तो यह हमारा Pata gobhi kabab एकदम अच्छे तरीके से बन के तैयार हुआ है। अगर आपको ये रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आई होगी तो मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन के ऊपर क्लिक करें। और हाँ, आपको थोड़ी सी भी मेहनत दिख रही है ना तो मेरे मेरे वीडियो को ज़रूर लाइक करिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए। इस तरह की रेसिपी इस चैनल पे आती रहती है, तो चैनल पे बने रहें। मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा सी। और हाँ, आपने मेरी मंचूरियन की रेसिपी अभी तक देखी नहीं है तो जल्दी से जाके देख लीजिए, मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है।